सो फ्रेंट्स सबसे पहले हमने क्या काम करना है तो सबसे पहले हमने टायर जो है वो रिमूव करने से पहले टायर खोलने से पहले हमें बॉडी से हटाने से पहले हम लोग इस कार को पहले जैक मॉड पर करेंगे जैक मॉड पर करने का क्या प्रोसीजर है सबसे पहले हम इसका ignition on करेंगे यह देखे जैसे ignition on करने के बाद हम लोग इसकी जो MI screen है वो बाहर आ चुकी है और इसके बाद हमने इसको यह आप देख रहे हैं system और यह system का selection यहां से होगा system पर करके यह आ गया इसमें आप देख रहे हैं कि vehicle setting drive assist AC and service check अब हमने इस button से scroll करने के बाद इसको हम कुछ इस तरह से scroll करेंगे सो यह देखें आप यह service and checks पर आ गया तो इसमें कुछ option आया है tire pressure monitoring oil level service interval air suspension wheel change सो हमने air suspension wheel change पर इसको लेना है यह off से हम लोग इसके on कर देंगे यह air suspension wheel change अब इसका on हो चुका है अब हम easily इसको tire को remove कर सकते हैं तो अचलिए tire को remove करते हैं हो मैं के दलेकियो हो हम चुक कि झॉड़े तो